दोस्तों Redmi K twenty Pro में हमें M I U I twelve point five की अपडेट मिलने वाली थी, पर दोस्तों शायद वो अपडेट अब सस्पेंड हो गई है। इसका मतलब अब वो अपडेट आपको अभी ना मिलके कुछ टाइम और बाद मिलेगी। अब दोस्तों इसका रीज़न क्या है और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ और मेरे को कैसे पता लगा कि अपडेट सस्पेंड हो गई है, इसी बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहें। दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर मैं बोल रहा हूँ Redmi K twenty Pro में शायद M I U I twelve point five और Android eleven का अपडेट सस्पेंड हो गया है, तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। दोस्तों कुछ टाइम पहले Redmi K twenty Pro में ग्लोबली अपडेट को रोल आउट किया गया है, जिसका बिल्ड नंबर है twelve point oh point six point oh. इसका मतलब ना ही हमें ट्वेल्व पॉइंट फाइव का अपडेट देखने को मिलता है, ना ही हमें Android eleven का अपडेट देखने को मिलता है। और दोस्तों मेरा एक्सपीरियंस अभी तक यही कहता है कि जो हमें ग्लोबली अपडेट रोल आउट होती है वही अपडेट हमें इंडियन बिल्ड के थ्रू रिसीव होती है। इसका मतलब जो भी हमारा ग्लोबली रोल आउट होगा वो हमें इंडिया में देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों कंफ्यूजन इसी वजह से हो गई है क्योंकि चाइना में जो अपडेट रोल आउट हुआ है वो M I U I twelve point five का हुआ है विद एंड्रॉइड इलेवन, एंड जो ग्लोबली अपडेट रोल आउट हुआ है वो आपका ट्वेल्व पॉइंट फाइव में नहीं हुआ है, ना ही एंड्रॉइड इलेवन में हुआ है। तो दोस्तों यही कंफ्यूजन क्रिएट हो गई है, इसलिए मैंने आपको बोला है कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस है आपको मिल भी सकता है नहीं भी, क्योंकि अभी तक मैंने देखा है जितनी भी Redmi K twenty Pro में अपडेट आई है इंडिया में, उससे पहले ग्लोबल अपडेट आ जाती है और ग्लोबल अपडेट जो भी होता है वही हमें इंडिया में देखने को मिलता है। Android security patch, Android update जो ग्लोबल में होता है वही हमें इंडिया में देखने को मिलता है, बस बिल्ड नंबर थोड़ा सा अलग हो जाता है। दोस्तों कुछ टाइम पहले ग्लोबली बिल्ड को रिलीज किया गया, मेरे को लगा कि शायद अपडेट रुक सकती है या फिर डिले हो गई है, तो मैं सोचा भाई वीडियो जरूर बनानी चाहिए क्योंकि Redmi K twenty Pro users wait कर रहे हैं कि उन्हें M I U I twelve point five कब मिलेगा और एंड्रॉइड इलेवन का अपडेट कब मिलेगा, क्योंकि कंपनी ने ऑलरेडी बोल दिया है चाइना में अपडेट रोल आउट हो भी चुकी है तो इंडिया में हमें मिलना बाकी थी। पर दोस्तों ग्लोबली हमें अपडेट नहीं मिली है ट्वेल्व पॉइंट फाइव की, इसलिए कंफ्यूजन क्रिएट हो गई है। तो दोस्तों थोड़ा वेट करते हैं, क्या पता हमें ग्लोबली बिल्ड से अलग इस बार इंडिया का बिल्ड मिले, हमें ट्वेल्व पॉइंट फाइव मिल जाए। पर दोस्तों इसके चांसेस थोड़े से कम है क्योंकि अभी तक जो अपडेट हमें Redmi K twenty Pro में मिली है वो ग्लोबली वाली अपडेट ही हमें इंडियन बिल्ड में मिलती है, बस बिल्ड नंबर चेंज हो जाता है। तो दोस्तों इसके लिए थोड़ा सा हमें और वेट करना पड़ेगा और छोटी से छोटी कोई भी मेरे को इन्फॉर्मेशन मिलती है तो मैं आपको सबसे पहले ला के दूंगा। और Redmi K twenty Pro users बिल्कुल भी टेंशन न ले, हमें अपडेट तो मिलेगी, अभी अगर सस्पेंड हो गई तो थोड़े टाइम बाद ही, बट अगर चाइना में रिलीज हो गया तो हमें इंडिया में भी जरूर मिलेगा। तो दोस्तों थोड़ा वेट करते हैं, क्या पता इस बार ग्लोबली और इंडिया में बहुत ज़्यादा ही फर्क हो जाए। तो दोस्तों stay tuned for more videos.